हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों। आशा करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे दोस्तों। महादेव की कृपा आप सभी पर बनी होगी। कई बार हमारे मन में ये दुविधा आती है दोस्तों कि हमें कौन सा दीपक कहाँ लगाना चाहिए, लंबी बाती का दीपक लगाएं या गोल बाती का, कौन सा दीपक कौन से पेड़ पर लगाना चाहिए, हमें घी का दीपक लगाना चाहिए या तेल का दीपक लगाना चाहिए। ये बहुत सारे सवाल जो हैं हमारे मन में आते हैं। तो आज मैं इसी सवालों का जवाब इस वीडियो में दूंगी दोस्तों। तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें दोस्तों। मैं आपके लिए जो भी वीडियो बनाती हूँ कथा से सुनकर बहुत अच्छे से समझती हूँ पहले, फिर आप तक पहुँचाती हूँ दोस्तों। तो वीडियो को अंत तक देखेंगे तो स्किप नहीं करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। वीडियो को भगाएं बिल्कुल भी नहीं, पूरा देखें दोस्तों। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं दोस्तों कि हमें देवी देवताओं के सामने कौन सा दीपक जलाना चाहिए। दोस्तों हमें गोल बाती का दीपक जो है देवताओं के आगे हमें लगाना चाहिए, यह स्थिरता का प्रतीक होता है और इसको लगाने से हमारे घर में लक्ष्मी जी की सुख समृद्धि की स्थिरता बनी रहती है दोस्तों। तो गोल बाती का दीपक हमें देवताओं के आगे लगाना चाहिए। अब हमें लंबी बाती का दीपक कहाँ लगाना है? लंबी बाती का दीपक हमें सभी देवियों के आगे लगाना होता है। लंबी बाती का दीपक लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है दोस्तों। इससे हमारे घर में लक्ष्मी आती है, हमारे कुल बढ़ता है, लक्ष्मी जी का वास हमारे घर में होता है दोस्तों। तो देवी जी के आगे हमें लंबी बाती का दीपक लगाना चाहिए। दोस्तों जब हम कुल देवी देवताओं की पूजन करते हैं तो हमें हमेशा लंबी बाती का दीपक लगाना चाहिए, वो कुल बढ़ाने का प्रतीक होता है। साथ ही साथ दोस्तों हमें इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि जब हम शिव जी के मंदिर में दीपक लगा रहे हैं और शिव शक्ति के नाम से दीपक लगा रहे हैं तो हमें लंबी बाती का दीपक लगाना चाहिए, क्योंकि यह शिव शक्ति का प्रतीक माना जाता है। अब कौन से पेड़ में कौन सा दीपक लगाना चाहिए? सबसे पहले बरगद और पीपल के पेड़ के नीचे गोल बाती का दीपक ही लगता है दोस्तों। पीपल के पेड़ के नीचे सरसों का तेल का दीपक लगाएं और बरगद के पेड़ के नीचे हमें घी का दीपक लगाना चाहिए दोस्तों। शनिवार को यदि पीपल के पेड़ के नीचे प्रदोष काल में सरसों का तेल का दीपक लगाते हैं दोस्तों तो वो बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे हमारे घर में सुख समृद्धि बढ़ती है दोस्तों। दोस्तों समी के पेड़ के नीचे, बेलपत्र के पेड़ के नीचे, आंवले के पेड़ के नीचे हमें लंबी बाती का दीपक लगाना चाहिए। इन पेड़ों के नीचे हमें घी का दीपक लगाना चाहिए। साथ ही साथ जब हम बेलपत्र के पेड़ के नीचे दीपक लगा रहे हैं तो बेलपत्र का जो पेड़ होता है दोस्तों वो छोटा नहीं होना चाहिए। हम जब भी बेलपत्र के पेड़ के नीचे दीपक लगाएं तो उसकी छाया हमको मिलनी चाहिए, यानी बड़ा पेड़ होना चाहिए बेलपत्र का दोस्तों। अब हमें तुलसी जी के पेड़ के नीचे कौन सा दीपक लगाना चाहिए? तुलसी जी के पेड़ के नीचे हमें हमेशा गोल बाती का दीपक ही लगाना चाहिए दोस्तों। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि गोल बाती का दीपक क्यों लगता है, गोल बाती का दीपक तो लक्ष्मी जी का प्रतीक होता है। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, लेकिन तुलसी जी के तनों पे विष्णु जी का वास होता है दोस्तों, शालिग्राम भगवान उसमें वास करते हैं, इसलिए हमें गोल बाती का दीपक गुरुजी ने कथा में बताया है लगाने को, तो हमें तुलसी जी पर हमेशा गोल बाती का ही दीपक लगाना चाहिए दोस्तों। अब जब तुलसी जी पर दीपक लगाएं दोस्तों तो हमेशा दीपक के नीचे अक्षत का आसन जरूर लगाना चाहिए दोस्तों। अब बात करते हैं हमें अपने दरवाजे पर, अपने द्वार पर कौन सा दीपक लगाना चाहिए। हमें अपने द्वार पर लंबी बाती का दीपक लगाना चाहिए और उसमें सरसों का तेल ही डालना चाहिए दोस्तों। कथा में गुरुजी कई बार उपाय भी बताते हैं कई तरीके के दोस्तों, तो गुरुजी जैसा उपाय बताएं तब आप वो उपाय वैसा ही करें, तब आप बिल्कुल भी ना सोचें कि हमें गोल बाती लगानी है या लंबी बाती लगानी है। उपाय अपनी जगह है और इस सनातन धर्म में जो हमारे नियम हैं वो अपनी जगह हैं, तो जैसा गुरुजी उपाय बताते हैं आपको वैसा ही करना है दोस्तों। दोस्तों आशा करती हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो दोस्तों तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें, क्योंकि आपका जो लाइक है दोस्तों वो मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब आप लाइक करते हैं तो मैं अप्रिसिएट होती हूँ दोस्तों, और आगे वीडियो, नया वीडियो बनाने के लिए, नई जानकारी देने के लिए उत्साहित होती हूँ, प्रेरित होती हूँ दोस्तों। तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर करते जाइएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे जो भी मैं जानकारी दूँ वो आप तक आसानी से पहुँच सके दोस्तों। कमेंट बॉक्स पर हर हर महादेव ज़रूर लिखें। श्री शिवाय नमस्ते।
यदि कोई भी बात समझ में ना आए तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स पर पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब वहीं पर दे दूँगी।